देखें जो दोनों पत्रकार सामने खड़ें मैं इनको बोलूँगी हिंदू मुस्लिम से बाहर निकलें देश की बाते दिखाएं बहुत जरूरी है हिंदू मुस्लिम करने के लिए देश का तमाम मीडिया बैठा हुआ है शानती रखिए सरमनी आती है आपको तो इसका मतलब आप व्यूज लेना है बस आपको नहीं पते दो बजे उस दिन क्या हुआ था पूरे देश ने देखा था देश के तमाम उन्निस पक्षपत्रकारों ने अवाज को उठाया था बेटियों की आप नहीं थे वह पर आप हिंदू मुस्लिम क चोड़ करके मेरे से मुद्दे की बात करेंगे तो मैं आपको जवाब दूँगी महोद है वर्णा नहीं दूँगी मैं कोई आपकी बंधवा नहीं हूं आप मेरे से मुद्दे की बात कीजिए हिंदू मुस्लिम की बात करेंगे आप मैं मुद्दों पर बात करूंगी जो क अखंड भारत का मतलब क्या होता है और सबसे बुरा नजारा जो था कल संसद का शायद आप लोगों ने देखा हो आप लोगों ने शायद देखा हो कि जितने इनकी पार्टी में मुल्जिम है यानि की ब्रजभूशन हो या फिर अशिश मिश्रा का पिता हो टैनी मिश्रा सभ यह परदान सेवक को दंडवत होते हुए पूरे वर्ल्ड ने देखा किस चीज के सामने वह क्योंकि एक देश की वह बेटी जिसको यह कहते थे कि विनेश तू तो मेरे घर की बेटी है तू तो मेरे परिवार की बेटी है आज उसी बेटी पर परदान सेवक अपनी पुलिस से डंडे बजवा रहे हैं और उद्गाटन कर रहे हैं और यह बता रहे हैं कि राज तंत्र का प्रतीक को लेकर उसके सामने दंडवत हो रहे हैं यह बहुत गंबीर विशय है आप इस विशय के बारे में सोची आपने जो मुझसे सवाल किया मैं उस सवाल का आपके जवाब बड़ी सांती से देना चाहूंगी कि इतिहास में परधान सेवक जो भी काम करते हैं जब से वो आए हुए हैं उनको इतिहास में दर्ज किया जाता है और ये भी इतिहास में दर्ज होंगी चीजे कि एक नई उदगाटन हो रहा था और देश में मैडल लाने वाली जो बेटियां थी उनके चहरे पर जूते रखवा रही थे प्रधान सेवक की पुलिसे उनको डंडा मार रहे थे रेक सवा महीने से वो लोगा अंदोलन कर रही थी ओलम्पिक में मैडल लाने वाली बेटिया और खिला उसी गिरफतारी के सभी नेता शिकार हुए कॉंग्रेस के और किसानों के जो नेता हैं वो शिकार हुए है और ये भी तिहास में दर्द होगा कि जब नई संसद का अध्गातन हुआ था तो उसमें राष्ट पती जी को नहीं बुलाया गया था और भूमी पूजन हुआ था तो उसमें उपराष्ट पती जी को नहीं बुलाया था ये पर्थम सम्विधान का जो पर्थम नागरिक है जो हमारे लोकतंत्र का पर्थम नागरिक सम्विधान में जो पर्थम नागरिकता दी गई है ये उनका अपमान है ये सम्विधान का अपमान है और ये सबी चीजे इतिहास में दर्ज होंगी कि जो परधान सेवक है वो अपने एहंकार में वो अपने घमंड में वो गुरूर में अपने इतने जादा मगुरूर हो गए कि ना उनको उन बेटियों की हालत दिखी और वो संसद का उद्गाटन करने परधान सेवक पासी में आए और उन पुलिस वालों से उनका धरना खतम करवाया और धरने का सामान जो था उसे DCM में भर के ले गए और बेटियों की जो हालत थी वो जो मंजर पूरे हिंदुस्तान नहीं नहीं क्योंकि कल वो एक ऐसा दिन था जिस दिन संसद का इनोंने उद्गाटन किया तो पू हाँ बिल्कुल नया इतिहास रच्चा गया है कि एक तरफ संसद का उद्गाटन कर रहे है और एक तरफ परधान सेवक की पुलिस महिला खिलाडियों पर जूते मार रही है लट मार रही है यह सारे देश ने देखा जो मंजर था या तो आप पुरानी बातों को बात में कर दीजिए ठीक पुराने जमाने की बाते कर लेंगे तो सारी चीज़े निकलेंगी कि क्या कॉंग्रेस ने बनाई क्या नहीं बनाई मैं आपकी बात का जवाब दे रहे हूं दूसरी बात जो परधान सेवक ने कल किया और इसको इस व्यक्ति को संसद में बुला करके नई संस कर दिया कि यह दंडवत हो रहे थे सगरोल के सामने राज तंत्र राज तंत्र का प्रतीक होता है यह सबको पता है और इनोंने इनकी मंशाएं क्या है इनकी जो अंदर मन में चलता है कि इनका चित्र और चरित्र और इनका दिमाग इनका संगीन दिमाग यह क्या करना चाहते रात को इन्होंने जूट बोल बोल करके किसानों को हटाने की कोशिस करी थी गाजी पूर बॉर्डर तमाम बॉर्डरों पर और इन्होंने बुजर्गों पर डंडे बजाये थे लठ बजाये थे उसके बाद धरने की जो रूप रेखा थी वो क्या थी वो पूरे देश ने दे और उसे भी जादा विपक्ष का भी हग बनता है कि अगर किसी भी सम्विधान के पद का अपमान होता है तो वो सम्विधान का अपमान है और वो सम्विधान का अपमान जो है हमें इस बात से तकलीफ है और मैं कहना चाहूंगी उन बेटियों से भी मैं उस दिन गई थी जंतर का दर्जा नहीं मिला, MSP लागू नहीं हुई, नियम और नियती आप अपनी रखना और निर्ने भी आप अपना रखना, चाहे कोई विपक्ष का नेता हो, चाहे कोई किसान नेता हो, चाहे कोई कितना नेता क्यों नहीं हो, आप सिर्फ आदेश करना, आप किसी के आदेशों पर मत चलना मैं यहीं बोलूँगी इस मुद्दे पर आपको पता नहीं है कॉंग्रेस के सभी नेताओं को अरेस्ट किया गया जब दिली पे हम लोग दिली पर आ रहे थे दिली में जनतर मंतर पा रहे थे किसी को आफिस अरेस्ट किसी को सड़क पर अरेस्ट किसी को सड़क प सवाल है उनसे जवाब लेना क्या मैं उनके जैसी दिखती हूं नहीं न कहां पूला है यह गंभीर विशे हैं दूसरी बात विनेश फोगाट अगर इस पूलिस वाले पूछा कर रहे हैं उनका पीछा भी कर रहे हैं मैंने वह भी तस्बीर देखी कि जूता रखा हुआ है साक्षी मलीक के यहां पर और उसको भीच गया और उसको किस तरीके से पड़ताडिक किया गया सब देख रही हूं आप लोग भी देख रहे हैं दूसरी बा तो किसान संगठनों में, किसान लोगों में, बेटियों में, खिलाडियों में, विपक्ष में सब अपने अपने हिसाब से नीतिया बना रहे हैं आंदोलन होगा फिस्च होगा देखे सत्ता पक्ष की छोड़ दीजे क्या सत्ता पक्ष को कल का ही दिन मिला था कि सावर करके जनम दिन पर उधगाटन करते हैं क्या उनको कल का ही दिन मिला था अब उनको बेटियों को पता था कि आज प्रधान मंत्री उधगाटन करने आ रहे हैं तो फिर आज ही हमारा उनस से मुलाकात हो जाएगा और किस तरह से तिरंगे को ले करके वो बेटियां चल रही थी और तिरंगे को यह परधान सेवक की पुलिस है किस तरीके से नीचे गिरा रहे थी अगर देश की बेटी मार्च निकाल रही एक कोई दिक्कट क्या है लोकतंत्र है देश में या मैं मालूँ कि अगरिशो का पनी आवाज उठाने का अधिकार है अब उनका क्या मकसद था कि वो बेटियों से डंडे बजवारें अपनी पुलिस से बेटिया धरने पर बैठिये उनको पड़ताडित करवारें कभी उनके धक्का लागाते हैं उनके पुलिस के लोग कभी कुछ करते हैं उनका क्या मंसद आप अगर उनके परवक्ता है तो मुझे बढ़ाएं क्या मनसाती क्यूं आपने देखा नहीं रात को रात को नहीं पता नहीं रात को दो बज़े पुलिस ने वो हाहाकार मंजर मचा है उनको बेटियों के सामने रात केरें बड़ी घटना नहीं थी बेरिगेट लगाने की जरुवत क्या थी क्या जरुवत थी अगर बेट यहां मार्च निकालना चाह रहे हैं लोगतंत्र देश है यह सम्विधान है इसमें परमीशन अगर कोई परमीशन इनसे मांगता है यह तो कहीं पंचायत करने की परमीशन नहीं दे रहे विपक्ष को न पुलिस लट बजा रही थी और एक महिला पहलवान के सीने पर धक्का मारके गिरा रही थी उस दिन भी पर्मिशन थी ना पर्मिशन से हुए थे ना इनके सारे काम ये मैं यही बोलूँगी कि इस देश में किसी के घर में लोकतंत्र हो या ना हो लेकिन इस देश में जो है लोकतंत्र है सम्विधान है अगर किसी को इस देश में अपनी आवाज उठाने का हक है तो ये सम्विधान हक देता है और ये आवाज जो है ये क्या सोच रहे हैं ये सब करने से क्या हो जाएगा क्योंकि ये ये उस देश और उस खून और उस मिट्टी से तालुक रखने वाले लोग है जिनोंने ताना शाह को हरा करके देश को आजाद कराया था ये धरती माफी लिखने वालों की नहीं है ये बिरिटोसों से पैंसल लेने वाले लोगों की धरती नहीं है ये धरती शही माफी मांगने वाले लोगों की धरती नहीं है यह उनकी अपनी मनसा है और यह समझ नहीं होगी जनता को कि जिस देश के इतने बड़े प्रधान सेवक ठीक इतने बड़े पदपर रहने वाले व्यक्ति एक राज तंतर के पृति के सामने दंडवत पढ़नाम करते हैं तो उनक आप मन समझ लीजे कि वो जनता को और तुम तमाम मीडिया वालों को और इस देश की एक एक जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं कि उनकी मनसा क्या है उनका चित्र और चरित्र क्या है कि वो कितने राज तंतर को फोलो करते हैं यह उनकी मनसा है अच्छी बात है सब का सम् किर्टी अभी तक बची हुई है और हमेशा रहेगा पालियमेंट तो जाना पड़ेगा अभी हम जैसे लोग नहीं जाएंगे तो पूछने जाएंगे नहीं कोई नहीं हमारा काम है हमारा काम है अपनी बात को रखने वहां जो बैठे हुए परदान सेवक जो है वो हमारे को दीजीने कि पूरम पंडित ने मुझे गाली दिया मैं अच्छे से जानती हूं तो आप कैसे करें आप लोग नहीं बोले आप और दूसरी बात देश के प्रदान सेवक को देखे कितना समय है निन्यान में गाली दिया चुरान में दिया पिचान में दिया चान में दिया उनके पास इन चीजों की फुरसत है लेकिन जंतर मंतर पर बैठी वो भेटिया उनके लिए दो मिनट का समय नहीं है कि वो उनकी बाते सुन ले तो आप यहीं अंदाजा लगा लिजिए कि देश के प्रदान सेवक को कितना समय है